नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं कि जो आपका है, जो 40 प्रतिशद हिंदुस्तान का है, वो सिरफ दो लोगों के हाथ में चला जाएं। आज एक व्यक्ति, एक उद्योगपती हिंदुस्तान के 40 प्रतिशद अनाज को कंट्रोल करता है। हिंदुस्तान के 40 प्रतिशद जनता से च्छीनने का काम किया जा रहा है, और देश को नुकसान होने वाला है, और इसे लिए ये सिर्फ किसान की जिमेदारी नहीं है, ये सिर्फ किसान की जिमेदारी नहीं है, ये मजदूर की जिमेदारी है, ये हर युवा की जिमेदारी है, ये चोटे वियपारियों की जिम्मधारी है ये सब की पूरे हिंदुस्तान की जिम्मधारी है भाई और बहनों ये किसी एक उत्योगपती का बिजनस नहीं है ये जो बिजनस है क्रिशी का बिजनस है ये भारत माता का बिजनस है किसान भाईयों भाई और बेहनों आप सब का यहाँ दिल से मैं स्वाधत करता हूँ नमस्कार आज मैं आपसे ये जो किसान के जो तीन नए कानून नरेंद्र मोधी जी लाए हैं इनके बारे में बात करने आया हूँ इन कानूनों के पीछे सोच क्या है इन कानूनों का लक्ष क्या है अच्छा बैया शान्त हो जाए इन कानूनों के पीछे लक्ष क्या है तीन कानून है पहला कानून कहता है कि हिंदुस्तान के किसी भी कोने में बड़े से बड़े उद्योगपती जितना भी अनाज, जितना भी फल, जितनी भी सबजी खरीदना चाते है खरीद सकते है बाई और बैनो अगर देश के कोने कोने में कोई भी अनाज खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो मंदी का क्या मतलब रहा पहले कानून का लक्ष मंदी को खतम करने का मंदी की हत्या करने का है दूसरा कानून कहता है कि देश के सबसे बड़े उध्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सबजी स्टोरेज में रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं मतलब दूसरा कानून देश में अनलिमिटेड जमाखोरी चालू करने का कानून है और तीसरा कानून कहता है कि अगर कोई भी किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उध्योग पतियों के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपनी सबजी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मांगे तो वो अदालत में नहीं जा पाएगा भाई और बेनों हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस क्रिशी का बिजनस है अगर आप सोचते हैं कि गारी बनाने का बिजनस सबसे बड़ा है या हवाई जाज उड़ाने का बिजनस सबसे बड़ा है तो आप गलत फेहमी में हैं हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा वियपार क्रिशी है और ये सबसे जरूरी बात सुनिए 40,00,00,00 करोर रुपे का बिजनस है दुनिया का सबसे बड़ा बिजनस है और ये बिजनस किसी एक वियक्ती का नहीं है अगर आप गारी बनाने का बिजनस देखें तो वहाँ एक वियक्ती महिंद्रा गाड़ी बनाता है दूसरा वियक्ती टाटा गाड़ी बनाता है पूरा का पूरा धंदा उनका है क्रिशी का बिजनस ऐसा नहीं है क्रिशी का बिजनस हिंदुस्तान के 40 प्रतिशद लोगों का बिजनस है इसमें किसान शामिल है छोटे वियपारी है चोटे बिजनस वाले है मिडल साइज बिजनस वाले है मज़दूर है यह सब इस बिजनस के भागीदार है अब नरेंद्र मोधी जी चाहते है नरेंद्र मोधी जी चाहते हैं कि ये पूरा का पूरा बिजनस उनके दो मित्रों के हवाले हो जाए कानूनों का यही लक्ष है नरेंद्र मोधी जी चाहते हैं कि जो आपका है जो 40 प्रतिशत हिंदुस्तान का है वो सिर्फ दो लोगों के हाथ में चला जाएं और हिंदुस्तान का किसान कह रहा है कि हम मर जाएंगे मगर हम ये नहीं होने देंगे कभी नहीं होने देंगे और ये मत सोचिए कि सिर्फ किसान बोल रहा है किसान के पीछे मजदूर कड़ा है मजदूर के साथ छोटा वी अपारी कड़ा है अगर नरेंद्र मोदी के ये कानून लागू हो गए तो याद रखिए सिरफ कुसान को नुक्सान नहीं होगा आज जो सडक में मुंपली बेचते हैं जो अचार बनाते हैं जो चना बेचते हैं जो रेड़ी पट्री पेमाल बेचते हैं रेड़ी पट्री वाले ये सब के सब बेरोजगार हो जाएंगे एक नहीं बचेगा सब के सब हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के लिए काम करेंगे और देखिए दूसरे कानून का लक्स समझे आज एक व्यक्ति एक उद्योग पती हिंदुस्तान के 40 प्रतिशद अनाज को कंट्रोल करता है 40 प्रतिशद अनाज उसके गुदाम में है दूसरा कानून इसी व्यक्ति को 80-90 परसेंट अनाज पे कंट्रोल दे देगा और अब जो मैं कह रहा हूं उसको अच्छी तरह सुनिए आने वाले समय में जब किसान अपना माल बेचने जाएगा तो उद्योग पती अपने गुदाम से अनाज फल और सब्जी मार्केट में डालेगा जैसे मार्केट में सप्लाई बढ़ेगी वैसे दाम घटेगा और किसान को कम से कम दाम में अपना अनाज अपना फल अपनी सब्जी बेचनी पड़ेगी उसके बाद वही किसान कंज्यूमर बनके फल खरीदने जाएगा सब्जी खरीदने जाएगा अनाज खरीदने जाएगा वही उद्योग पती मार्किट से अनाज फल सबजी खरीद के अपने गुदाम में डालेगा और जैसे ही वह अपने गुदाम में अनाज फल और सबजी डालेगा दाम एक दम से तेजी से उपर बढ़ेगा और पिर वही किसान जिससे पहली बार चोरी की गई बेचने में उससे दूसरी बार चोरी की जाएगी खरीदने में ये दूसरे दूसरे कानून का लक्ष है पहले कानून का लक्ष भी पता देता हूँ आज जो पूरा सिस्टम है अनाज बेचने का चोटे-चोटे वियापारियों का इस सिस्टम को नष्ट करने का ये पहला कानून है नरेंद मोधी जी चाहते है कि पूरा का पूरा नाज, पूरा का पूरा पूरी का पूरी सबचिया, फल एक ही ब्रैंड, एक ही तरीके की सूपर मार्केट एक ही तरीके की दुकान में पूरी हिंदुस्तान में बिके ये लक्ष है भाईयों और बेहनों और मैं आपको गैरंटी दे के कह रहा हूँ और मैं सिर्फ किसानों को नहीं कह रहा हूँ मैं चोटे भी अपारियों को कह रहा हूँ मैं चोटे business middle-sized business वालों को कह रहा हूँ मैं मजदूरों को कह रहाँ मैं युवाओं को कह रहा हूँ सुन लो बाद आज नहीं माननी तो मत मानो मगर सुन लो जब ये कानून लागू होंगे हिंदुस्तान के कोई भी युवा को रोजगार नहीं मिलेगा नरेंद्र मोदी जी कहते हैं मैं आप्षिन दे रहा हूँ हाँ आप्षिन दे रहे हैं तीन आप्षिन दिये हैं पहला आप्षिन भूक दूसरा आप्षिन बेरोजगारी और तीसरा आप्षिन आतम हत्या यह आप्षिन है और आप देख लेना करोना के समय मैंने कहा था फेबरेरी में कहा था देश को जबरदस्ट नुकसान होने वाला है मेरे मीडिया के मित्रों ने मेरा मज़ाक उड़ाया और फिर इनी के घरों में इनी के परिवार के लोग बिमार हुए नोट बंदी के बारे में मैंने कहा था ये गरीबों से चोरी है आपके जेब से पैसा निकाल कर सबसे बड़े दो तीन उद्योग पतियों के जेब में डाला जी एस टी के बारे में मैंने कहा था ये चोटे वियापारियों को चोटे बिजनस वालों को बड़े मिडल साइज बिजनस वालों को मारने का तरीका है उनसे चोरी करने का तरीका है और उनका जो धंदा है उनका जो काम है उनका जो वियापार है उनसे चीनने का है और हिंदुस्तान के सबसे बड़े दो तीन उत्योपतियों को देने का है अब मैं कह रहा हूँ ये जो तीन कानून बनाए जा रहे हैं ये हिंदुस्तान के सबसे बड़े बिजनस को हिंदुस्तान के 40 प्रतिशत जनता से छीनने का काम किया जा रहा है और देश को नुकसान होने वाला है और इसे लिए ये सिर्फ किसान की जिम्मेदारी नहीं है ये सिर्फ किसान की जिम्मेदारी नहीं है ये मजदूर की जिम्मेदारी है ये हर युवा की जिम्मेदारी है ये चोटे वियपारियों की जिम्मेदारी है ये सब की पूरे हिंदुस्तान की जिम्मेदारी है भाई और बेनों ये किसी एक उद्योगपती का बिजनस नहीं है ये जो बिजनस है क्रिशी का बिजनस है ये भारत माता का बिजनस है नरेंदर मोधी जी कहते है मैं किसानों से बात करना चाहता हूं किस बात की बात किस चीज के बार में बात करना चाहते है आप कानून वापिस लीचिए और देश का सब हरे किसान आपसे बात करेगा आप किसान के घर में ढाका डाल रहे हो आप उससे चोरी करने की कोशिश कर रहे हो आप जो उसका उससे चीन कर हम दो, हमारे दो को देने की कोशिश कर रहे हो और फिर आप कहते हो किसानों से मैं बात करने को त्यार हूँ कोई किसान आपसे बात नहीं करेगा जब तक आपने ये कानून वापिस नहीं लिया हिंदुस्तान का एक किसान आपसे नहीं बात करेगा यह मैं आपसे कहना चाहता था आप दूर दूर से आए प्यार से आपने मेरी बात सुनी इसके लिए आप सब को दिल से धन्यवाद नमस्कार जैहिद